नमस्कार दोस्तों, मैं बाबूराम पटेल आप सबका अपने YouTube channel biology zone में आज एक बार फिर से स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज हम आर्थ्रोपोडा फाइलम का एक महत्वपूर्ण जीनस एपिस अर्थात हनी बी, भारतीय मधुमक्खी लेकर के उपस्थित है और यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आर्थ्रोपोडा का सदस्य है। तो चलिए देख लिया जाए हनी बी के बारे में। देखिए, हम सबसे पहले आपको बता दें इसका क्लासिफिकेशन, इसके क्लासिफिकेशन की बात कर लेते हैं, इसका वर्गीकरण कर लेते हैं। तो इसके वर्गीकरण में हम देखते हैं कि यह फाइलम आर्थ्रोपोडा का सदस्य है। मेरे दोस्त आप ध्यान रखिएगा कि भारतीय जो मधुमक्खी है हनी बी आर्थ्रोपोडा का सदस्य है और इसका क्लास जो है इंसेक्टा है। आप जानते हैं कि आर्थ्रोपोडा सबसे बड़ा फाइलम है और आर्थ्रोपोडा फाइलम में सबसे बड़ा जो क्लास है वह क्लास है इंसेक्टा। और इसका आर्डर जो है किस आर्डर का है मेरे दोस्त, तो हिमनोप्टेरा आर्डर का है और जीनस एपिस है और स्पीसीज इंडिका। ठीक है, Apis indica के बारे में बात करने वाले हैं। तो चलिए देख लिया जाए। देखिए, सबसे पहले हम आपको बता दें जो मधुमक्खी पालन होता है, मधुमक्खी पालन का जो अध्ययन है, मधुमक्खी पालन के अध्ययन को कहा जाता है Apiculture. ठीक है, Apiculture कहा जाता है मधुमक्खी पालन का जो अध्ययन होता है। और यह मधुमक्खी किसके लिए फेमस है, किसके लिए जानी जाती हैं, तो हम आपको बता दें कि it is known for wax and honey. यह मोम और शहद के लिए जाना जाता है, यह मोम और शहद के लिए जाना जाता है। और इसका जो जंतु वैज्ञानिक नाम है Apis indica है। यह समस्त विश्व में पाया जाने वाला एक सामाजिक, समस्त विश्व में पाया जाने वाला एक सामाजिक और बहुरूपी कीट है। अर्थात यह कॉलोनियल, यह निवाह बनाकर, कॉलोनी बना करके यह रहता है। ठीक है, मोम के छत्ते में रहने वाला यह एक इंसेक्ट है और हजारों छोटे हेक्सागोनल सेल्स के बीच में बने पेड़ के छत्तों की शाखाओं, इमारतों की छतों आदि पर लटके हुए देखे जाते हैं। और कुछ कोष्ठकों में इसके शहद संचित होता है, जबकि अन्य कोष्ठकों में अंडों और सुसियों का पालन पोषण किया जाता है। ठीक है, अब देखिए ये पॉलीमॉर्फिक मैंने बता दिया। अब यहाँ पर अगली जो खास बात है इसकी कि इसमें डिवीजन ऑफ लेबर पाया जाता है। अर्थात इसमें जो है जो सदस्य पाए जाते हैं सभी का जो कार्य है वो अलग-अलग बांट दिया गया है। अर्थात इसमें डिवीजन ऑफ लेबर पाया जाता है। और इसकी जो है जो हनी बी है, ठीक है, मधुमक्खी, मधुमक्खी की मुख्य रूप से चार जातियां हैं, चार जातियां हैं मधुमक्खी की। तो कौन-कौन सी है हम बात करते हैं इनकी चारों जातियों के बारे में, कौन-कौन सी इनकी चार जातियां हैं। तो देखिए हम आपको बता दें मेरे दोस्त, यहाँ पर ध्यान दीजिए कि इनकी चारों जातियों में यहाँ पहला तो है एपिस डॉर्सेटा, एपिस डॉर्सेटा, दूसरी जो जाति है Apis indica है और एपिस फ्लोरिया है, एपिस मैलीफेरा है। ठीक है, तो चार इसकी जातियां हैं। अब इसमें एपिस जो डॉर्सा, एपिस डॉर्साटा जो जाति होती है इसकी दोस्त, हम आपको बता दें यह लगभग 20 एम एम परिमाण की होती है। ठीक है, 20 एम एम परिमाण की होती है। और यह जो है देख रहे हैं आप कि यह लार्जेस्ट होती है और इसे रॉक बी भी कहा जाता है, यह सबसे बड़ी होती है। ठीक है, कुल मिला के हम अगर बात करें तो यह अन्य प्रजातियों में सर्वाधिक लंबी होती है, अन्य प्रजातियों में सर्वाधिक लंबी होती है। और इसे सारंग, बोम्बारा अथवा भीमकाय मधुमक्खी, जियांट Honey bee के नामों से भी जाना जाता है। और इसका जो व्यवहार है मेरे दोस्त, इसका व्यवहार बहुत ही आक्रामक होता है और इनको पालना इस कारण से संभव नहीं है, अर्थात इनका पालन असंभव है। आप जो देखते हैं कि टैंक में, पानी की टंकी में नीचे लटकी हुई पाई जाती हैं, कहीं पत्थर हैं बड़े बड़े चट्टान, उनके नीचे जो ठंडक होते हैं स्थान, वहाँ पर ये पाई जाती हैं। थोड़ी इनका जो साइज होता है सभी मधुमक्खियों में बड़ा आकार होता है इनके साइज का, ठीक है। तो ये आक्रामक होती हैं व्यवहार में, इनको पालना संभव नहीं है, ठीक है, जिसे कुछ लोग सामान्य भाषा में भौरेह कहते हैं, ठीक है। अब देखिए अगली खास बात, इसकी जो दूसरी प्रजाति है Apis indica, ये भारतीय मधुमक्खी है Apis indica, इसे इंडियन Honey bee भी कहा जाता है, इसे इंडियन Honey bee के नाम से भी जाना जाता है। और इससे जो शहद प्राप्त होती है लगभग छः सात पाउंड तक शहद प्राप्त होती है, ठीक है, इससे छः सात पाउंड तक शहद प्राप्त होती है। और यह एपिस डॉर्सेटा से थोड़ी छोटी होती है, ठीक है। और यह अपना छत्ता जो है अंधेरे स्थानों जैसे गुफाओं, पुराने पेड़ों की खोखल, टूटी फूटी इमारतों, कुओं आदि पर बनाती है, ठीक है। यह कुओं आदि पर बनाती है और इसका जो व्यवहार होता है नम्र स्वभाव का होता है, ठीक है, नम्र स्वभाव की होती है, इस कारण से इसे पालना संभव है, इसे पाला जाता है। और जो तीसरी प्रजाति है एपिस फ्लोरिया, एपिस फ्लोरिया मेरे दोस्त इसको आप समझिए यह छोटी होती है, ठीक है, इस यह साइज में क्या होती है, छोटी होती है। यह भृंगा मधुमक्खी अथवा छोटी मधुमक्खी के नाम से भी जानी जाती है, ठीक है। और यह छोटा छत्ता बनाती है जिसमें से एक बार में केवल 250 ग्राम शहद ही प्राप्त होता है, ठीक है, 250 ग्राम शहद ही प्राप्त होता है एक बार में। यह व्यवहार में डरपोक होती है, व्यवहार में डरपोक होती है तथा कम डंक मारती है, जिस कारण इसके छत्ते को आसानी से तोड़ा जा सकता है, ठीक है। और जो इसकी अगली प्रजाति है एपिस मेलीफेरिया, एपिस मेलीफेरिया हम आपको बता दें मेरे दोस्त, यह जो है यूरोपियन मधुमक्खी है, यूरोपियन मधुमक्खी है और जो व्यावसायिक दृष्टिकोण से अच्छी मानी जाती है। और यह भी डरपोक स्वभाव की होती है, यह भी डरपोक स्वभाव की होती है, ठीक है। आगे देखिए हम बात करते हैं मेरे दोस्त, आगे इसके मधुमक्खी में क्या है, इसके जो है कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, वो पॉइंट्स क्या हैं इसको आप जरा ध्यान दीजिए कि इसका जो माउथ पार्ट्स होता है, इसका जो माउथ पार्ट है मेरे दोस्त, माउथ पार्ट ही च्यूइंग एंड लैपिंग टाइप का होता है। इसमें जो मुख होता है, माउथ पार्ट होता है, च्यूइंग और लैपिंग टाइप का होता है, इसे आपको ध्यान में रखना है। और इसमें shows both sexual and asexual, इसमें दोनों प्रकार के जनन प्रदर्शित करते हैं, एक तो लैंगिक जनन, दूसरा अलैंगिक, इसलिए कहते हैं इसको एसेक्सुअल, अर्थात इसमें पार्थिनोजेनेसिस की प्रक्रिया देखी जाती है, पार्थिनोजेनेसिस पाई जाती है। और आप जानते हैं पार्थिनोजेनेसिस क्या है कि अनफर्टिलाइज एग से, यानी बिना निषेचन से अगर कोई शिशु डेवलप हो जा रहा है तो वह क्रिया पार्थिनोजेनेसिस कहलाती है, ठीक है। तो इसमें जो है अनफर्टिलाइज एग से ही डेवलप हो जाता है शिशु, इस कारण से इसमें एसेक्सुअल की भी संज्ञा दी गई, अर्थात इसमें जो क्रिया पाई जाती है पार्थिनोजेनेसिस, यह सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है जो पूछा जाता है, ठीक है। अगली खास बात क्या है मेरे दोस्त कि हैप्लॉइड पार्थिनोजेनेसिस, इसमें जो पार्थिनोजेनेसिस की क्रिया होती है वो कैसी होती है, हैप्लॉइड होती है मेरे दोस्त। तो इसके लिए एक टर्म दिया गया, ठीक है, कि हैप्लॉइड पार्थिनोजेनेसिस जो Honey bee में पाई जाती है उसे कहा गया है आर्किनोटोकी। क्या कहा जाता है मेरे दोस्त?
एरिनोटोकी कहा जाता है, एरिनोटोकी। ठीक है, इस बात को आप ध्यान रखिएगा, एरिनोटोकी वर्ड जो यूज किया गया है, यह मधुमक्खी जो कि हैप्लॉइड पार्थिनोजेनेसिस डेवलप हो जाता है उसके लिए टर्म है एरिनोटोकी। ठीक है, अब यहाँ एक खास बात जो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण जो प्रश्न बनते हैं उन दोनों प्रश्नों को आप ध्यान दीजिए। दोनों प्रश्न महत्वपूर्ण क्या बनते हैं मेरे दोस्त, कि डिप्लॉयड जो फर्टिलाइज एग होता है उससे क्या उत्पन्न होते हैं, उससे उत्पन्न होते हैं क्वीन और वर्कर। ठीक है, क्वीन भी उत्पन्न होती है, रानी मक्खी और श्रमिक मक्खी होती है, ये उत्पन्न होते हैं किससे, डिप्लॉयड अर्थात ये टू एन द्विगुणित अवस्था से उत्पन्न होते हैं, अर्थात फर्टिलाइज एग से उत्पन्न होते हैं, फर्टिलाइज एग से उत्पन्न होते हैं। कौन उत्पन्न होते हैं, क्वीन और वर्कर। और जबकि हम आपको बता दें कि जो हैप्लॉयड यानी हैप्लॉयड इसमें गुणसूत्र की संख्या आप जानते हैं कि एन बराबर 16 और टू एन बराबर द्विगुणित अवस्था में 32, तो जो हैप्लॉयड स्टेज अर्थात एन बराबर 16 है तो अनफर्टिलाइज एग है, अनफर्टिलाइज एग से जो उत्पन्न होता है वह उत्पन्न होता है ड्रोन्स, और ये मेल होते हैं। क्या होते हैं मेरे दोस्त, मेल। तो आप समझिए कि जो मेल होते हैं ड्रोन्स अनफर्टिलाइज एग से उत्पन्न होते हैं और यही क्रिया कहलाती है पार्थिनोजेनेसिस। क्या कहलाती है मेरे दोस्त, पार्थिनोजेनेसिस। तो आप ये बात याद रखिएगा, डीपी, डीपी, डी का मतलब ड्रोन्स, पी मतलब पार्थिनोजेनेसिस। ड्रोन किसके द्वारा उत्पन्न होते हैं, पार्थिनोजेनेसिस के द्वारा उत्पन्न होते हैं। यह दोनों क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, यानी टू एन बराबर क्यू डब्ल्यू और एन बराबर डी। ठीक है, तो आप इस बात को ध्यान रखिएगा। अब इसकी अगली खास बात क्या है मेरे दोस्त, इसको आप समझिए। एक कॉलोनी में, एक मधुमक्खी की जो कॉलोनी होती है, निवा होती है, उसमें मैंने बताया उच्च कोटि का श्रम विभाजन देखा जाता है। एक कॉलोनी में लगभग 40 से पचास हजार सदस्य होते हैं। कितना होते हैं मेरे दोस्त, 40 से पचास हजार सदस्य होते हैं, जो तीन श्रेणियों में बटे होते हैं। ठीक है, तीन श्रेणियों में कौन कौन सी श्रेणियां होती हैं मेरे दोस्त, उसको समझिए। एक तो हो जाते हैं वर्कर, और दूसरे हो जाते हैं ड्रोन्स, और तीसरी हो जाती है क्वीन अर्थात रानी मक्खी। ठीक है, तो तीन प्रकार के ये बटे होते हैं, तीन प्रकार के सदस्यों में उनको बांट दिया गया है, वर्कर, ड्रोन्स और क्वीन। अब देखिए जो श्रमिक होते हैं इनकी क्या विशेषता होती है और जो रानी मक्खी होती है इनकी क्या विशेषता होती है, सबके बारे में थोड़ा सा आप ध्यान दीजिए मेरे दोस्त, इसको मैं बताता हूं आपको। ठीक है, देखिए जो श्रमिक मक्खी होती है, सबसे पहले हम आपको बता दें श्रमिक मक्खी के बारे में। यह निवाह की सबसे छोटी मक्खी होती है, यह निवाह की, यह कॉलोनी की सबसे छोटी मक्खी होती है। ठीक है, और यह लगभग जो है इसका जो विकास है 12 से 21 दिन में होता है, अर्थात अगर सामान्यतः इसका एवरेज निकाला जाए तो कह सकते हैं कि यह लगभग 18 दिन में विकसित होती है। ठीक है, यह गहरे भूरे रंग तथा मजबूत पंखों एवं उपांग वाली होती है। इसका संपूर्ण शरीर जो होता है वह रोम सदृश सूकों से ढका रहता है। ठीक है, और इसके दूसरे से पांचवें उदर खंड के अधर तल पर एक जोड़ी जेब के आकार के पॉकेट लाइक पॉकेट लाइक जो होती हैं वह मोम ग्रंथियां पाई जाती हैं। इन ग्रंथियों से स्रावित मोम को यह अपने मुखांग द्वारा चबाकर नए कोष्ठकों का निर्माण करती हैं। और इसकी तीसरी जोड़ी टांगों पर, इसकी तीसरी जोड़ी टांगों पर ध्यान रखिएगा पॉलन क्या पाया जाता है, पॉलन पैकेट होती है और इनमें पराग कण एकत्रित किए जाते हैं, ठीक है। उदर के अंतिम खंड में स्टिंग होता है। उदर के अंतिम खंड में क्या उपस्थित होता है मेरे दोस्त, तो वह होता है उदर ओविपोजट, ओविपोजिटर। उदर के अंतिम खंड में स्टिंग होता है और यह स्टिंग क्या होता है, पॉइजनस, जिससे यह डंक मारती है तो जलन उत्पन्न होती है, ठीक है, ये पॉइजनस होता है। तो और इसकी खास बात क्या है मेरे दोस्त, हम आपको बता दें जो श्रमिक मक्खियां होती हैं, जो श्रमिक मक्खियां होती हैं ये क्या करती हैं, इनको पहली बात ये देखिए डेवलपमेंट फ्रॉम फर्टाइल, किससे डेवलपमेंट इसका होता है, फर्टाइल एग से इसका डेवलपमेंट होता है। Its mouth part are adapting for collecting nectar and moulting wax. इसका जो माउथ पार्ट होता है वो एडाप्ट करता है किसको कलेक्ट करने के लिए, पराग जो रस होते हैं और मॉल्टिंग वैक्स के लिए उत्तरदायी होता है। और हम आपको बता दें जो श्रमिक मक्खियां होती हैं इनको तीन भागों में डिवाइड कर दिया गया है। तीन भागों में श्रमिक मक्खियों को डिवाइड कर दिया गया है। वो तीनों भाग कौन-कौन से हैं, एक तो सैनिटरी बीज होती है, दूसरी नर्स बी होती है और तीसरी स्काउट अथवा फील्ड बी होती है। अर्थात कह सकते हैं सफाई मक्खियां, आया मक्खियां और संग्रहकर्ता मक्खियां, तीन भागों में इनको डिवाइड कर दिया जाता है, ठीक है। बड़ी मज़ेदार बातें होती हैं इसमें, ठीक है। मैंने बताया आया मक्खी, सफाई कर्मी मक्खी और संग्रहकर्ता मक्खी, इसमें तीन प्रकार के सबके कार्य जो होती हैं अलग-अलग होती हैं। और देखिए अगली खास बात ड्रोन्स के बारे में, जो ड्रोन्स होते हैं, ये जो ड्रोन्स हैं इनके बारे में, इनको नर मक्खियां कहा जाता है मेरे दोस्त। इसको क्या कहा जाता है, इसे कहा जाता है नर मक्खियां। ये फर्टाइल मेल होते हैं और ये कितने दिन में विकसित होते हैं, लगभग 14 से 24 दिन में ये विकसित हो जाते हैं, ठीक है। आ, इसका अगर हम समथिंग अगर डेट निकालें तो हम आपको बता दें कि नर मक्खियाँ कह सकते हैं लगभग 21 दिन में विकसित होती हैं, 21 दिन में लगभग नर मक्खियाँ विकसित होती हैं। और इनमें क्या इसकी खास बात क्या है मेरे दोस्त, इसको आप समझिए। और मैंने बताया कि यही जो है पार्थिनोजेनेसिस द्वारा डेवलप होती हैं, ड्रोन्स ही, ठीक है। मैंने कहा कि डीपी, ठीक है, डीपी और यही पार्थिनोजेनेसिस द्वारा डेवलप होती हैं। इसमें क्या विशेषता होती है कि इसमें नो स्टिंग यानी मोम ग्रंथियां और दंश का इसमें अभाव होता है, ठीक है। ये इसमें दंश, दंश का और मोम का अभाव होता है, इनका अभाव होता है। इनका एकमात्र कार्य रानी मधुमक्खी का निषेचन करना होता है, ठीक है। इनका एकमात्र कार्य है कि यह रानी मक्खी को क्या करती हैं, ये निषेचित करती हैं, रानी मक्खी को ये निषेचित करती हैं। और इनकी जो है आई होती हैं बड़ी बड़ी होती हैं और मैंडिबल्स भी थोड़े बड़े होते हैं, ठीक है। और डेवलप्ड पार्थिनोजेनेटिकली फ्रॉम फर्टिलाइजेशन, एक तो मैंने बात कर लिया आपसे। अब चलिए हम आपको बात करते हैं रानी मक्खी के बारे में। रानी मक्खी क्या करती है भाई, रानी मक्खी को भी थोड़ा सा देख लिया जाए क्या करती है रानी मक्खी। देखिए रानी मक्खी के बारे में अगर हम बात करें तो इसको समझिए जरा। रानी मक्खी यह लगभग 7 से 16 दिन में विकसित होती है, 7 से 16 दिन में विकसित होती है। अगर इसकी हम बात करें सामान्य रूप से तो हम आपको बता दें यह लगभग 13 दिन में विकसित होती है, ठीक है। और यह कॉलोनी की सर्वश्रेष्ठ सदस्य होती है जो रॉयल जेली खा करके विकसित होती है। यह कॉलोनी की सर्वश्रेष्ठ, अ, सदस्य होती है जो रॉयल जेली खा करके विकसित होती है और यह 15 से 20 एम एम तक लंबी होती है।
तथा लगभग पाँच वर्षों तक जीवित रह सकती है। और इसकी जो टांगे होती हैं, पंख, डंक तथा मस्तिष्क कम विकसित होते हैं, ठीक है। अंडे देने के अलावा यह कोई अन्य कार्य नहीं करती है तथा छत्ते के सभी सदस्यों की जननी कहलाती है। अपोषण के लिए यह पूर्णतः श्रमिक मक्खियों पर निर्भर रहती है। और एक विशेषता और बता दें कि यह रानी मक्खी, यह रानी मधुमक्खी प्रतिदिन पंद्रह सौ से दो हज़ार अंडे देती है, पंद्रह सौ से दो हज़ार अंडे देती है, अर्थात ये अपने पूरे जीवन काल में लगभग पंद्रह लाख अंडे देती है, अपने जीवन काल में पूरे पंद्रह लाख अंडे देती है, ठीक है। और मैंने आपको बताया कि यह क्या होती है कि queen is the male fertile female of the queen is the only fertile female of the colony. केवल ये जो होती है फर्टाइल फीमेल होती है कॉलोनी की, और इसके जो है स्पेशल फूड रॉयल जेली होता है, और लाइफ स्पैन इसका जीवन काल लगभग दो से पाँच साल होता है। और इसकी खास बात क्या है मेरे दोस्त, इसकी खास बात हम आपको बता दें, इसका जो लार्वा होता है, जो लार्वा की बात करें तो लार्वा इसका ग्रब लार्वा कहलाता है, अर्थात इसके लार्वा को कहा जाता है grub larva, G R U B. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है मेरे दोस्त, ग्रब लार्वा, ठीक है। इसके लार्वा को ग्रब लार्वा कहा जाता है। और दो वैज्ञानिक हैं इसमें, आप इनको ध्यान रखिएगा दोनों लोगों को, ठीक है, कार्ल मार्क्स और कार्ल वान फ्रिस, ठीक है, Karl Marx, Karl von Frisch, ठीक है, ये टी नहीं होगा दोस्त, ठीक है। अब देखिए कार्ल मार्क्स ने क्या किया कि ये छत्ते में कोष्ठकों की रचनात्मक व्यवस्था का अध्ययन किया था। छत्ते में, इनके छत्ते में कोष्ठकों की रचनात्मक व्यवस्था का अध्ययन किया था। और जो कार्ल वान फ्रिस हैं, इन्होंने क्या किया था, इनके लिए भाई देखिए कार्ल वान फ्रिस को आप जरूर ध्यान रखिएगा, इन्होंने इनको जो है नोबेल पुरस्कार से सम्मानित भी किया गया था। और ये मधुमक्खी की भाषा का अध्ययन करके बताया था कि इनमें जो डांस करने की, जो डांस ये करती हैं, ठीक है, कितने प्रकार की दो डांस की, अर्थात ये जो अध्ययन है डांस का, round dance, tail wagging dance, इन्होंने ही इसका अध्ययन किया था और इसके अध्ययन के लिए इनको नोबेल पुरस्कार से सम्मानित भी किया गया था। और डांस की बात करते हैं, मधुमक्खियां डांस करती हैं, दो प्रकार की डांस करती हैं, एक राउंड डांस और एक टेल वैगिंग डांस, ठीक है। एक जो है गोल नृत्य और एक कहते हैं दुम दोलनी नृत्य, ठीक है। तो जो गोल नृत्य होती हैं ये कब करती हैं, जब the source of food is near the hive, जब इनके छत्ते से लगभग पचहत्तर मीटर की इर्द गिर्द में भोजन उपस्थित होता है तब ये राउंड डांस करती हैं, ठीक है, राउंड डांस करती है इस प्रकार के गोल नृत्य। और इसका जो इस प्रकार का जो डांस होता है किसी डायरेक्शन को नहीं बताते हैं कि इस डायरेक्शन में है, केवल बता देती हैं ये कि पचहत्तर मीटर के इर्द गिर्द में ही जो भोजन है वह उपस्थित है। और जो टेल वैगिंग डांस होती है, दुम दोलनी नृत्य, ये विशेष प्रकार की होती है। ये जब फूड सोर्स जो होता है, भोजन का जो स्रोत है, एक हज़ार मीटर अर्थात एक किलोमीटर की दूरी पर होता है या उससे दूर होता है तब ये डांस करती हैं, दुम दोलनी नृत्य, टेल वैगिंग डांस करती हैं। और ये क्या करती हैं, पहले सूर्य की दिशा में चलती हैं, फिर बैक होकर के अपने दुम को हिलाती हैं, ठीक है, इंडिकेट करती हैं।
अब ये डांस की मैंने बात की, round dance, tail wagging dance. अब इसमें प्रक्रिया है स्वार्मिंग, वृंदन। स्वार्मिंग जो प्रक्रिया है अर्थात छत्ते को छोड़कर उड़ना, दो तरीके से इसमें होता है, दो तरीके से होता है। एक तो स्वार्मिंग कब होती है, जब रानी मक्खी निषेचन का समय आता है, जब पुराने छत्ते को छोड़ करके उड़ती है आसमान में हजारों नर मक्खियों को लेकर के, तो जब पहली बार में उड़ जाती है तो उसे कहते हैं प्राइम स्वार्मिंग। और जब छोड़ करके उड़ गई, जो बची हैं यहाँ पर, फिर से अंडे देने के बाद जो उड़ी थी, अब अंडे दे करके यहाँ से उड़ी थी तो प्राइम स्वार्मिंग हो गया। अब इसमें से अंडे के द्वारा जो उत्पन्न होती हैं मक्खियाँ, तो उसमें एक रानी मक्खी उत्पन्न सबसे पहले होती है, अन्य बाद में जो उत्पन्न होती हैं रानी मक्खियाँ उनको डंक मार मार के समाप्त कर देती है, ठीक है। अब उसको समाप्त कर देती है, फिर उसके बाद जब वो उड़ती हैं वहाँ छत्ते से, तब उसे कहते हैं सेकेंड स्वार्मिंग कहते हैं, ठीक है। क्या कहा जाता है मेरे दोस्त, सेकेंड स्वार्मिंग। के इनके निषेचन से संबंधित हम एक बात और बता दें मेरे दोस्त, जब निषेचन का समय आता है तो रानी मक्खी हजारों मक्खियों को लेकर के नर मक्खियों को उड़ जाती है, और जब उड़ती है तो उस समय निषेचन जो इसमें नर जो ड्रोन्स इन रानी मक्खी को निषेचित करता है, निषेचित करने के बाद वह जो नर है वह मर जाता है, ठीक है, वह मर जाता है। फिर चली आती है रानी मक्खी अपने छत्ते में, अपने छत्ते में आती है, दो तीन दिन बाद से यह अंडे देना प्रारंभ कर देती है, दो तीन दिन के बाद से अंडे देना प्रारंभ करती है, और दो तीन दिन तक अंडों को, यानी जैसे ये लार्वा डेवलप करते हैं, लार्वा ग्रब लार्वा मैंने बताया कि लार्वा के बाद फिर कोकून, कोकून से प्यूपा बन जाता है। उस समय यह जो है क्या करती है कि उस समय इनको जो है दो तीन दिन के रॉयल जेली खिलाती है, उसके बाद रॉयल जेली बंद करके जो रानी मक्खियां होती हैं केवल उन्हीं को रॉयल जेली खिलाई जाती है, ठीक है। और इसकी खास बात यह है कि जो रानी मक्खी होती है आराम से बैठी होती है, केवल अंडे देने का काम करती है, और उसका जो भोजन है रॉयल जेली, और अन्य को रॉयल जेली नहीं मिलता है, ठीक है। तो इसकी जो बातें थी, अब चलिए हम बात करते हैं जो क्वेश्चन आते हैं, जो पूछे भी गए हैं, जो पूछे जाते हैं, उनकी बात करते हैं। Royal jelly is secreted by worker. Royal jelly किसके द्वारा भाई सिक्रेट किया जाता है? वर्कर के द्वारा। और वर्कर में मुख्य रूप से जो स्रावित करती हैं वो मैक्सिलरी ग्लैंड होती हैं। तो रॉयल जेली वर्कर में मैक्सिलरी ग्लैंड के द्वारा स्रावित किया जाता है। और दूसरे जो बी वैक्स होती है, जो मोम होती है, मोम सिक्रेटरी प्रोडक्ट एक जो है, यह भी सिक्रेटरी उत्पाद होता है हाइपोडर्मल ग्लैंड का, of the abdomen of worker bee. यानी वर्कर बहुत काम करते हैं भाई, ये वर्कर बी जो होती हैं वैक्स भी करती हैं, प्रोवाइड करती हैं, और ये रॉयल जेली भी प्रोवाइड करती हैं। और अगली खास बात क्या है कि honey bee keeps the nectar for some time in the crop. और कुछ समय के लिए जो पराग रस होता है, फूलों के रस को चूस कर लेती हैं, कुछ समय के लिए ये कहाँ पर रख लेती हैं, उसको अपने क्रॉप भाग में भी रख लेती हैं कुछ समय के लिए, ठीक है। और honey is stored in the cells of comb, जो इसमें शहद होती है, शहद जो किस कोष्ठक में या किस कोशिका में एकत्रित की जाती है, तो वह एकत्रित की जाती है जिस कोशिका में उसे कहते हैं कॉम्ब, ठीक है। कॉम्ब में शहद को एकत्रित किया जाता है। और अगर एक खास बात क्या है मेरे दोस्त कि it communicate the other members, ये दूसरे जो मेंबर्स होते हैं उनको कैसे जानकारी देते हैं, कैसे बताते हैं आप द कॉलोनी, कॉलोनी के दूसरे मेंबर्स को बाय डांस एंड साउंड। कुछ भी इनको बताना हुआ, सूचित करना हुआ तो डांस और साउंड के द्वारा ये बताते हैं, उनको इशारा करते हैं, ठीक है। तो चलिए आज के हमारे इस लेक्चर में बस यहीं तक, फिर मिलेंगे अगले लेक्चर में। Okay, thank you.